शून्य की भूमिका। क्या आप कोई ऐसी संख्या बता सकते हैं जिसे किसी संख्या में जोड़ने पर वही संख्या प्राप्त होती है? जब शून्य किसी भी परिमेय संख्या में जोड़ा जाता है तो पुनः वही परिमेय संख्या प्राप्त होती है। उदाहरण के लिए एक धन शून्य बराबर एक और शून्य धन एक बराबर एक, ऋण दो धन शून्य बराबर ऋण दो और शून्य धन कोष्टक में ऋण दो बराबर ऋण दो, ग्यारह बटे तीन धन शून्य बराबर ग्यारह बटे तीन और शून्य धन ग्यारह बटे तीन बराबर ग्यारह बटे तीन। इस कारण हम शून्य को योग तत्समक कहते हैं। इस गुण का सार नीचे प्रस्तुत किया गया है। यदि ए कोई परिमेय संख्या का प्रतिनिधित्व करता है तो ए धन शून्य बराबर ए और शून्य धन ए बराबर ए। क्या प्राकृतिक संख्याओं में योग तत्समक है? एक की भूमिका। नीचे दिए गए खाली डिब्बे भरिए। खाली स्थान गुणित तीन बराबर तीन और तीन गुणित खाली स्थान बराबर तीन। इसी प्रकार ऋण दो गुणित खाली स्थान बराबर ऋण दो और खाली स्थान गुणित ऋण दो बराबर ऋण दो। सात बटे आठ गुणित खाली स्थान बराबर सात बटे आठ और खाली स्थान गुणित सात बटे आठ बराबर सात बटे आठ। आपने ऊपर के गुणनफलों में क्या कुछ विशेष देखा? हम देख सकते हैं कि किसी भी परिमेय संख्या को एक से गुणा किया जाए तो गुणनफल पुनः वही परिमेय संख्याएँ प्राप्त होती हैं। हम कह सकते हैं कि एक परिमेय संख्याओं के लिए गुणात्मक तत्समक है। उदाहरण के लिए जब पंद्रह बटे पचास को सरल रूप में लिखने के लिए हम इस प्रकार से करते हैं, पंद्रह बटे पचास बराबर तीन गुणित पाँच बटे दस गुणित पाँच बराबर तीन बटे दस गुणित पाँच बटे पाँच बराबर तीन बटे दस गुणित एक बराबर तीन बटे दस। जहाँ हम लिखते हैं कि तीन बटे दस गुणित एक बराबर तीन बटे दस, वहाँ हम गुणनफल के तत्समक गुण का उपयोग करते हैं।
प्रतिलोम का अस्तित्व। एक, योगात्मक प्रतिलोम। तीन धन कोष्टक में ऋण तीन बराबर शून्य और ऋण तीन धन तीन बराबर शून्य। ऋण पाँच धन पाँच बराबर शून्य और पाँच धन कोष्टक में ऋण पाँच बराबर क्या होगा? दो बटे तीन में क्या जोड़ें कि शून्य के बराबर हो और किस संख्या में दो बटे तीन जोड़ें कि वह शून्य के बराबर हो। इसी प्रकार ऋण एक बटे दो में क्या जोड़ें कि वह शून्य के बराबर हो और किस संख्या में ऋण एक बटे दो जोड़ें कि वह शून्य के बराबर हो जाए। पहले उदाहरण में ऋण तीन और तीन एक दूसरे के योगात्मक प्रतिलोम हैं, क्योंकि इनको जोड़ने पर हमें योग शून्य प्राप्त होता है। कोई दो संख्याएँ जिनका योग शून्य हो, एक दूसरे के योगात्मक प्रतिलोम कहलाती है। सामान्यतः यदि a कोई परिमेय संख्या है तो a धन कोष्टक में ऋण a बराबर शून्य और कोष्टक में ऋण a धन a बराबर शून्य। तो a ऋण a एक दूसरे के योगात्मक प्रतिलोम हैं। शून्य का योगात्मक प्रतिलोम शून्य ही रहता है, क्योंकि शून्य धन शून्य बराबर शून्य। दो, गुणात्मक प्रतिलोम। परिमेय संख्या दो बटे सात का किस संख्या से गुणा किया जाए कि गुणनफल एक प्राप्त हो? हम देखते हैं दो बटे सात गुणित सात बटे दो बराबर एक और सात बटे दो गुणित दो बटे सात बराबर एक। नीचे दिए गए खाली डिब्बे भरिए। दो गुणित खाली स्थान बराबर एक और खाली स्थान गुणित दो बराबर एक। ऋण पाँच गुणित खाली स्थान बराबर एक और खाली स्थान गुणित ऋण पाँच बराबर एक। ऋण सत्रह बटे उन्नीस गुणित खाली स्थान बराबर एक और खाली स्थान गुणित ऋण सत्रह बटे उन्नीस बराबर एक। एक में किसका गुणा किया जाए कि वह एक के बराबर होगा? ऋण एक में किसका गुणा किया जाए कि वह एक के बराबर हो? कोई दो संख्याएँ जिनका गुणनफल एक हो, वे एक दूसरे के गुणात्मक प्रतिलोम कहलाते हैं। उदाहरणतया चार गुणित एक बटे चार बराबर एक और एक बटे चार गुणित चार बराबर एक। अतः संख्या चार और एक बटे चार एक दूसरे के गुणात्मक प्रतिलोम हैं।
हम कह सकते हैं कि एक परिमेय संख्या c बटे डी दूसरी परिमेय संख्या a बटे बी का गुणात्मक प्रतिलोम कहलाती है यदि a बटे बी गुणित c बटे डी बराबर एक और c बटे डी गुणित a बटे बी बराबर एक।
परिमेय संख्या व उनका दशमलव स्वरूप। अगर हमें सात बटा चार, नौ बटा ग्यारह, सात बटा छः आदि का दशमलव स्वरूप लिखना है तो हम सात को चार, नौ को ग्यारह, सात को छः से भाग करेंगे।
आप भी करें तथा आगे दी गई सारणी से मिलान करें। एक शेषफल बराबर तीन दो शून्य भाजक चार। दो शेषफल बराबर दो नौ दो नौ दो नौ इत्यादि भाजक ग्यारह। तीसरा शेषफल बराबर एक चार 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 इत्यादि भाजक छः। इन तीनों शेषफलों को देखें, क्या आप इनकी कोई विशेषता दिखा पा रहे हैं? एक, चार से भाग करने पर शेषफल एक सीमा के पश्चात शून्य हो जाता है। दो, ग्यारह से भाग करने पर बारी बारी से दो व नौ शेषफल में आ रहे हैं। तीन, छः से भाग करने पर पहले स्थान के बाद चार का दोहराव हो रहा है। चार, जब शेषफल का दोहराव हो रहा है तो भागफल में भी दोहराव दिखता है। आइए इसे और समझने के लिए हम तालिका बनाते हैं। तालिका के शीर्षक है संख्या, भागफल, विश्लेषण, निष्कर्ष। पहले हम सात बटे चार लेते हैं। आप तालिका में देखेंगे सात बटे चार का भागफल एक दशमलव सात पाँच। यहाँ दशमलव के दो स्थानों के बाद शेषफल शून्य हो जाता है। यह निष्कर्ष निकलता है कि यह शांत दशमलव है। नौ बटे ग्यारह शून्य दशमलव आठ एक आठ एक इत्यादि। यहाँ दशमलव के दो स्थानों के बाद पहले वाले दो स्थानों के अंकों की पुनरावृत्ति हो रही है। यह अशांत आवर्ती दशमलव निरूपण है। सात बटे छः एक दशमलव एक छः छः इत्यादि। यहाँ दशमलव के एक स्थान के बाद आने वाली संख्या की पुनरावृत्ति हो रही है। अशांत आवर्ती दशमलव निरूपण है। तालिका से हम पाते हैं कि संख्या सात बटे चार में शेषफल कुछ पदों के बाद शून्य हो जाता है। इसके अन्य उदाहरण एक बटे दो बराबर शून्य दशमलव पाँच, सात बटे आठ बराबर शून्य दशमलव आठ सात पाँच आदि हैं। ऐसे दशमलव को शांत दशमलव कहते हैं, जिनमें दशमलव के पश्चात की संख्याएँ सीमित हैं। संख्या नौ बटे ग्यारह, सात बटे छः में भागफल में एक निश्चित स्थान के बाद पुनरावृत्ति हो रही है। हम सात बटे छः बराबर एक दशमलव एक छः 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 इत्यादि को एक दशमलव एक छः बार भी लिखते हैं। ऐसे ही नौ बटे ग्यारह बराबर शून्य दशमलव आठ एक आठ एक इत्यादि को शून्य दशमलव आठ एक बार लिखेंगे। यह अशांत आवर्ती है, यानी असीमित किंतु दशमलव के कुछ स्थानों के बाद वही टुकड़े दोहराए जा रहे हैं। करके देखें। पहला, ऐसी दो परिमेय संख्याएँ लिखिए जिनका दशमलव रूप अशांत आवर्ती हो। दूसरा, ऐसी दो परिमेय संख्याएँ लिखिए जिनका दशमलव रूप शांत हो। दशमलव को परिमेय संख्या के सामान्य रूप में लिखना। जब हम दशमलव संख्या को उसके p बटे q के रूप में लिखते हैं तो हम संख्या को बेहतर समझ पाते हैं। हम पहले कुछ आवर्त दशमलव संख्याएँ लेते हैं।